आज की कहानी का नाम है अभागी का स्वर्ग। सात दिनों तक ज्वरग्रस्त रहने के बाद ठाकुर दास मुखर्जी की वृद्धा पत्नी की मृत्यु हो गई। मुखोपाध्याय महाशय अपने धान के व्यापार से काफ़ी समृद्ध थे। उन्हें चार पुत्र, चार पुत्रियाँ और पुत्र पुत्रियों के भी बच्चे, दामाद, पड़ोसियों का समूह, नौकर चाकर थे। मानो यहाँ कोई उत्सव हो रहा हो। धूमधाम से निकलने वाली शव यात्रा को देखने के लिए गाँव वालों की काफ़ी भीड़ इकट्ठी हो गई। लड़कियों को रोते रोते माता के दोनों पांवों में गहरा आलता और मस्तक पर बहुत सा सिंदूर लगा दिया। बहुओं ने ललाट पर चंदन लगाकर बहुमूल्य वस्त्रों से सास की देह को ढक दिया और अपने आंचल के कोने से उनकी पदधूलि झाड़ दी। पत्र, पुष्प, गंध, माला और कलरव से मन को यह लगा ही नहीं कि यहाँ कोई शोक की घटना हुई है। ऐसा लगा जैसे बड़े घर की गृहिणी पचास वर्षों बाद पुनः एक बार नई तरह से अपने पति के घर जा रही हो। शांत मुख से वृद्ध मुखोपाध्याय अपनी चीर संगिनी को अंतिम विदा देकर छिपे छिपे दोनों आँखों के आँसू पोंछकर शोकार्त कन्या और बहुओं को सांत्वना देने लगे। प्रबल हरिध्वनि प्रातःकालीन आकाश को गुंजित कर सारा गाँव साथ साथ चल दिया। एक दूसरा प्राणी भी थोड़ी दूर से इस दल का साथी बन गया। वह थी कंगाली की माँ। वह अपनी झोपड़ी के आँगन में पैदा हुए बैंगन तोड़कर इस रास्ते से हाट जा रही थी। इस दृश्य को देखकर उसके पग हाट की ओर बढ़े ही नहीं। उसका हाट जाना रुक गया और उसके आंचल में बैंगन बंधे रह गए। आँखों से आँसू बहाती वह सबसे पीछे शमशान में आकर उपस्थित हो गई। शमशान गाँव के एकांत कोने में गरुड़ नदी के तट पर था। वहाँ पहले से ही लकड़ियों का ढेर, चंदन के टुकड़े, घी, धूप, धूनी आदि उपकरण एकत्र कर दिए गए थे। कंगाली की माँ को निकट जाने का साहस नहीं हुआ। अतः वह एक ऊँचे टीले पर खड़ी होकर शुरू से अंत तक सारी अंत्येष्टि क्रिया को उत्सुक नेत्रों से देखने लगी। चौड़ी और बड़ी चिता पर जब शव रखा गया, उस समय शव के दोनों रंगे हुए पाँव देखकर उसके दोनों नेत्र शीतल हो गए। उसकी इच्छा होने लगी कि दौड़कर मृतक के पांवों से एक बूंद आलता लेकर वह अपने मस्तिष्क पर लगा ले। अनेक कंठों की हरिध्वनि के साथ पुत्र के हाथों में जब मंत्रपुत अग्नि जलाई गई, उस समय उसके नेत्रों से झरझर पानी बरसने लगा। वह मन ही मन बारंबार कहने लगी, सौभाग्यवती माँ, तुम स्वर्ग जा रही हो। मुझे भी आशीर्वाद देती जाओ कि मैं भी इसी तरह कंगाली के हाथों अग्नि प्राप्त करूँ।
लड़के के हाथ की अग्नि, यह कोई साधारण बात नहीं। पति, पुत्र, कन्या, नाती, नातिन, दास, दासी, परिजन, संपूर्ण गृहस्थी को उज्जवल करते हुए यह स्वर्गारोहण देखकर उसकी छाती फूलने लगी, जैसे इस सौभाग्य की वह फिर गणना ही नहीं कर सकी। सद्य प्रज्वलित चिता का अजस्त्र धुआँ नीले रंग की छाया फेंकता हुआ घूम घूम कर आकाश में उड़ रहा था। कंगाली की माँ को उसके बीच एक छोटे से रथ की आकृति जैसे स्पष्ट दिखाई दे रही थी। उस रथ के चारों ओर कितने ही चित्र अंकित थे। उसके शिखर पर बहुत से लता पत्र जड़े हुए थे। भीतर जैसे कोई बैठा हुआ था। उसका मुँह पहचान में नहीं आता, परंतु उसकी मांग में सिंदूर की रेखा थी और दोनों पदतल आलता से रंगे हुए थे। ऊपर देखते हुए कंगाली की माँ की दोनों आँखों से आंसुओं की धारा बह निकली। इसी बीच एक पंद्रह सोलह वर्ष की उम्र का लड़का उसके आंचल को खींचते हुए कहा, तू यहाँ आकर खड़ी है माँ, भात नहीं रांधेगी? चौंकते हुए पीछे मुड़कर माँ ने कहा, रांधूँगी रे। अचानक ऊपर की ओर उंगली उठाकर व्यग्र स्वर में कहा, देख देख बेटा, ब्राह्मणी माँ उस रथ पर चढ़कर स्वर्ग जा रही है। लड़के ने आश्चर्य से मुँह उठाकर कहा, कहाँ? फिर क्षण भर निरीक्षण करने के बाद बोला, तू पागल हो गई है माँ, वह तो धुआँ है। फिर गुस्सा होकर बोला, दोपहर का समय हो गया, मुझे भूख नहीं लगती क्या? पर माँ की आँखों में आँसू देखकर बोला, ब्राह्मणों की बहू मर गई है तो तू क्यों रो रही है माँ? कंगाली की माँ को अब होश आया। दूसरे के लिए शमशान में खड़े होकर इस प्रकार आँसू बहाने पर वह मन ही मन लज्जित हो उठी। यही नहीं, बालक के अकल्याण की आशंका से तुरंत ही आँखें पोंछकर तनिक सावधान संयत होकर बोली, रोऊँगी किसके लिए रे? आँखों में धुआँ लग गया है, यही तो। हाँ, धुआँ तो लग ही गया था, तू रो रही थी ना? माँ ने और प्रतिवाद नहीं किया। लड़के का हाथ पकड़कर घाट पर पहुँची, स्वयं भी स्नान किया और कंगाली को भी स्नान कराकर घर लौट आई। शमशान पर होने वाले संस्कार के अंतिम भाग को देखना उसके भाग्य में नहीं बदा। संतान के नामकरण के समय माता पिता की मूर्खता पर विधाता अंतरिक्ष में बैठे हुए अधिकतर केवल हंसकर ही संतुष्ट नहीं हो जाते।
तीव्र प्रतिवाद भी करते हैं। इसी से उनका संपूर्ण जीवन उनके स्वयं के नामों को ही मरण पर्यंत चिढ़ाता रहता है। कंगाली की माँ के जीवन का इतिहास छोटा सा है, परंतु उस छोटे से कंगाली जीवन ने विधाता के इस परिहास से छुटकारा पा लिया है। उसके जन्म के बाद ही उसकी माँ मर गई थी। पिता ने क्रुद्ध होकर उसका नाम रखा अभागी। माँ थी नहीं, पिता नदी में मछली पकड़ते घूमता रहता था। वह ना दिन देखता ना रात। फिर भी न जाने किस प्रकार छोटी सी अभागी एक दिन कंगाली की माँ बनने के लिए बची रही। यह एक आश्चर्य की बात है। जिसके साथ विवाह हुआ उसका नाम था रसीक बाग। कुछ दिन बाद ही वह अभागी को छोड़कर दूसरे गांव में चला गया। अभागी अपने अभाग्य एवं उस शिशुपुत्र कंगाली को लेकर गांव में ही पड़ी रही। उसका वही कंगाली आज बड़ा होकर पंद्रहवें वर्ष में पदार्पण कर रहा है। फिलहाल उसने बैंत का काम सीखना आरंभ किया है। अभागी को आशा होने लगी है कि और एक वर्ष तक अपने अभाग्य के साथ जूझ लेने पर उसका दुख अतिरिक्त और कोई नहीं जानता। कंगाली ने पोखर से हाथ मुंह धोकर लौटकर देखा, उसके भोजन की थाली के बचे भोजन को माँ एक मिट्टी के पात्र से ढक कर रख रही है। आश्चर्यचकित होकर उसने पूछा, तुमने नहीं खाया माँ? बहुत देर हो गई बेटा, अब भूख नहीं रही। लड़के ने विश्वास नहीं किया, बोला, नहीं, भूख क्यों नहीं रही? कहाँ है, देखूं तो तेरी हांडी। इस छलना द्वारा वह बहुत दिनों से कंगाली को धोखा देती आ रही है। आज उसने हांडी देखकर ही छोड़ी। उसमें केवल एक ही व्यक्ति के भोजन के लिए भात था। तब वह प्रसन्न मुख से माँ की गोद में जा बैठा। इस उम्र में बालक साधारण इस प्रकार नहीं करते, परंतु शैशव से अक्सर बीमार रहने के कारण माँ की गोद छोड़कर उसे बाहर के संगी साथियों में हिल मिल जाने का सुयोग नहीं मिला। एक बाँह गले में डालकर मुंह के ऊपर मुंह रखकर कंगाली ने चकित स्वर में पूछा, माँ, तेरा शरीर तो गर्म है, तू क्यों धूप में खड़ी होकर मुर्दे को जलता हुआ देखने गई? फिर क्यों जाकर नहा आई? मुर्दा जलना क्या तैने? माँ ने झटपट लड़के के मुंह को हाथ से दबाते हुए कहा, छी, बच्चे मुर्दा जलने नहीं कहते, पाप होता है। सती लक्ष्मी महारानी रथ पर चढ़कर स्वर्ग गई है। बालक ने संदेह करते हुए कहा, तेरे पास एक ही बात है माँ, रथ पर चढ़कर भी कोई स्वर्ग जाता है? माँ बोली, मैंने तो आँखों से देखा है कंगाली। ब्राह्मणी माँ रथ के ऊपर बैठी थी। उनके रंगे हुए दोनों पांवों को सबने अपनी आँखों से देखा है रे। सबने देखे हैं? हाँ, सबने देखे हैं। कंगाली माँ की छाती से चिपक कर बैठकर सोचने लगा। माँ का विश्वास करना ही उसकी आदत है। विश्वास करने की ही उसने बचपन से शिक्षा पाई है। वही माँ जब कह रही है कि सबने आँखें गड़ाकर इतनी बड़ी बात को देखा है, तब अविश्वास करने का फिर कोई कारण बचता ही नहीं। थोड़ी देर बाद वह धीरे धीरे बोला, तब तो तू भी स्वर्ग जाएगी माँ। बिंदी की माँ उस दिन राखाल की बुआ से कह रही थी, कंगाली की माँ के समान सती लक्ष्मी दूल्हों के मोहल्ले में और कोई नहीं है। कंगाली की माँ चुप रह गई। पिता ने जब तुझे छोड़ दिया, तब कितने दुख और कष्ट तुझे झेलने पड़े। फिर भी एक दिन के लिए भी पिता पर तेरा क्रोध नहीं देखा गया। तुझे आशा थी कि कंगाली के बचने पर तेरा दुख दूर हो जाएगा। हाँ माँ, तेरे ना बचने पर मैं कहाँ बचता। मैं तो बिना खाए पिए उतने दिनों में कब का मर गया होता। माँ ने लड़के को दोनों हाथों से पकड़कर छाती से चिपटा लिया। अनेक प्रकार के परामर्श देने वाले लोगों का अभाव ना होते हुए भी सहायता करने वाला व्यक्ति उन दिनों कोई नहीं मिल पाया था। यही नहीं, और भी बहुत उपद्रव उसके साथ किया गया था। उन बातों को स्मरण कर अभागी की आँखों से पानी बहने लगा। लड़का अपने हाथ से इन्हें पोंछता हुआ बोला, कांथरी बिछा दूं माँ, सोएगी? माँ चुप रही। कंगाली ने चटाई बिछाई, कांथरी बिछाई, माचे के ऊपर से तकिया उठाकर रख दिया। फिर उसे बिछौने की ओर खींचकर ले जाने लगा। तो वो माँ बोली, कंगाली, आज तुझे काम पर जाने की ज़रूरत नहीं। कामकाज ना करने का प्रस्ताव कंगाली को बहुत अच्छा लगा, परंतु बोला, जलपान के दो पैसे फिर वह नहीं देगा माँ। ना दे, आ तुझे कथा सुनाऊं। और नहीं लुभाना पड़ा। कंगाली उसी क्षण माँ की छाती से लगकर लेटते हुए बोला, तो अब कह, राजपुत्र कोतवाल का पुत्र और वह पक्षीराज घोड़ा। अभागी ने राजपुत्र, कोतवाल के पुत्र और पक्षीराज घोड़े की बात कहनी आरंभ की। यह सब उसकी दूसरों से बहुत दिनों की सुनी एवं कितनी ही बार कही हुई कथाएँ थी।
परंतु कुछ देर बाद ही कहाँ गया उसका राजपुत्र और कहाँ गया उसका कोतवाल का पुत्र। उसने इस प्रकार उपकथा आरंभ की जो उसने दूसरे से नहीं सीखी थी, स्वयं की रचना की थी। का स्वर जितना बढ़ने लगा, उष्ण रक्त स्रोत जितने द्रुत वेग से मस्तिष्क में बहने लगा, उतनी ही वह जैसे नई नई उपकथाओं के इंद्रजाल की रचना करने लगी। उनका विराम नहीं था, विच्छेद नहीं था। कंगाली की छोटी सी देह बार बार रोमांचित होने लगी। भय, विस्मय और पुलक से वह ज़ोर से माँ के गले को पकड़कर उसकी छाती में जैसे समा जाने की कोशिश करने लगा। बाहर दिन ढल चुका था। सूर्य अस्ताचल को चले गए। संध्या की मलान छाया प्रगाढ़ होती हुई चराचर को व्याप्त कर उठी। परंतु घर के भीतर आज भी दीपक नहीं जला। गृहस्थी का शेष कर्तव्य पूरा करने के लिए कोई उठा नहीं। निविड़ अंधकार में केवल रुग्ण माता का अबोध गुंजन निस्तब्ध पुत्र के कानों में सुधा वर्षण करता हुआ चलने लगा। वह उसी शमशान और शमशान की कहानी थी। वही रथ, वही दोनों रंगे हुए पाँव, वही उसका स्वर्ग जाना। किस प्रकार शोकार्त पति ने अंतिम पदधूलि देकर रोते हुए विदा ली। किस प्रकार हरिध्वनि करते हुए लड़के माता को ढोते हुए ले गए। उसके पश्चात संतान के हाथ की अग्नि। वह अग्नि केवल अग्नि ही नहीं कंगाली, वह तो साक्षात हरि स्वरूप था। उसका आकाश तक उठा हुआ धुआँ धुआँ नहीं था बच्चे, वह तो स्वर्ग का रथ था। कंगाली चरण मेरे बेटे, क्या माँ? तेरे हाथ की अग्नि यदि पा लूँ बेटे तो ब्राह्मणी माँ की भांति मैं भी स्वर्ग जा सकूँगी। कंगाली ने अस्फुट स्वर में केवल यह कहा, जा, ऐसे नहीं कहते। उस बात को शायद सुन भी नहीं सकी। उष्ण निश्वास छोड़कर कहने लगी, छोटी जात की होने पर भी तब कोई घृणा नहीं कर सकेगा, दुखी होने पर भी कोई रोक कर नहीं रख सकेगा। आह, लड़के के हाथ की अग्नि रथ को तो आना ही पड़ेगा। लड़के ने मुँह ऊपर मुँह रखकर भर्राए कंठ से कहा, ऐसा मत कहो माँ, मुझे बड़ा डर लगता है। माँ ने कहा, और देख कंगाली, तेरे पिता को एक बार पकड़ कर लाऊँगी, वैसे ही अपने पाँव की धूली मस्तक पर देकर वे मुझे विदा करेंगे। वैसे ही पाँव में आलता, माथे पर सिंदूर देकर, परंतु कौन उसे देगा? तू देगा ना रे कंगाली, तू मेरा लड़का है, तू ही मेरी लड़की है और तू ही मेरा सर्वस्व है। कहते कहते उसने लड़के को कसकर छाती से चिपटा लिया।
अभागी के जीवन नाटक का अंतिम अंक समाप्त हो चला है, जिसका विस्तार अधिक नहीं, सामान्य ही है। जान पड़ता है तीस वर्ष ही अब तक पार हुए होंगे या ना भी हुए हों। अंत भी हुआ उसी प्रकार सामान्य भाव से। गाँव में कविराज नहीं थे, दूसरे गाँव में उनका निवास था। कंगाली जाकर रोया धोया, हाथ पाँव जोड़े, अंत में लौटा गिरवी रखकर उन्हें एक रुपए की प्रणामी दी। उस सब का कितना आयोजन करना पड़ा। खरल, मधु, अदरक का सत्व, तुलसी के पत्तों का रस। कंगाली की माँ ने लड़के से नाराज़ होकर कहा, क्यों? तू मुझे बिना बताए लोटा गिरवी रखने चला गया बच्चे? हाथ झुकाकर कल, हाथ झुकाकर कई गोलियाँ लेकर उन्हें माथे से लगाकर फेंकते हुए उसने कहा, अच्छी होंगी तो वैसे ही हो जाऊँगी। बागदी दूल्हों के घर में अभी भी कोई औषधि खाने से नहीं बचता। दो तीन दिन इसी प्रकार बीत गए। पड़ोसी खबर पाकर देखने के लिए आए। वे जो घरेलू नुस्खे जानते थे, हिरन के सींग का घिसा हुआ पानी, गिट्टी कौड़ी जलाकर शहद में मिलाकर चटा देना इत्यादि बिना खर्चे की औषधियों को बता सब अपने काम से चले गए। बालक कंगाली घबरा उठा। माँ ने उसे गोद में खींचते हुए कहा, कविराज की गोलियों से कुछ नहीं होता बेटे, और उन लोगों की औषधियों से क्या काम चलेगा? मैं ऐसे ही अच्छी हो जाऊँगी। कंगाली ने रोते हुए कहा, तुमने गोलियाँ खाई ही नहीं माँ, चूल्हे में फेंक दी, ऐसे क्या कोई अच्छा होता है? मैं ऐसे ही अच्छी हो जाऊँगी। अच्छा देख, तू थोड़ा सा भात भात बनाकर खा ले, मैं भी देखूँगी। कंगाली पहली बार अनभ्यस्त हाथों से भात रांधने लगा। ना तो वह मांड ही निकाल सका, ना अच्छी तरह पसा ही सका। चूल्हा उससे जलता नहीं, उसमें पानी गिर पड़ने से धुआँ होता है। भात पसा, भात पसाते समय चारों ओर गिर पड़ता है। माँ के नेत्र छलछला आए। उसने स्वयं एक बार उठने की चेष्टा की, परंतु माथा सीधा न कर सकी, खाट पर ही लुढ़क गई। खाना बन जाने पर बालक को पास बुलाकर किस प्रकार क्या करना होता है, इसका विधिवत उपदेश करते समय उसका क्षीण कंठ अवरुद्ध हो गया। आँखों से जल की अविरल धारा बहने लगी। गाँव का ईश्वर नाई नाड़ी देखना जानता था। दूसरे दिन सवेरे उसने नाड़ी देखकर उसी के सामने मुँह को गंभीर बना लिया। कंगाली की माँ ने इसका अर्थ समझा, परंतु उसे भय भी नहीं लगा। सब लोगों के चले जाने पर उसने लड़के से कहा, इस बार एक बार उन्हें बुलाकर ला सकता है बेटे? किसे माँ? उन्हीं को रे, उस गाँव में जो चले गए हैं। कंगाली ने समझते हुए भी पूछा, पिता को?
अभागी चुप रह गई। कंगाली बोला, वे आएँगे क्या माँ? अभागी को स्वयं भी पूरा संदेह था। तो भी धीरे धीरे कहा, जाकर कहना, माँ केवल आपके पाँवों की धूली चाहती है। वह उसी समय जाने को तैयार हो गया। तब उसका हाथ पकड़कर वह बोली, थोड़ा सा रोना धोना बेटे, कहना माँ जा रही है। कुछ ठहर कर बोली, लौटते समय नाइन भाभी से थोड़ा सा आलता ले आना कंगाली। मेरा नाम लेते ही वह दे देगी, मुझे बहुत प्यार जो करती है। प्यार उसे बहुत सी करती थी। ज्वर होने की अवधि से माँ के मुख से इन कई वस्तुओं के बातें इतनी बार, इतनी प्रकार से सुनी है कि वह वहाँ से रोता हुआ अपनी यात्रा पर चल दिया। इन रसिक दुल्हे समय अनुसार जब आ उपस्थित हुआ, उस समय अभागी को जरा भी होश नहीं था। मुँह पर मृत्यु की छाया पड़ रही थी। आँखों की दृष्टि इस संसार के कार्य को त्याग कर किसी अनजाने देश में चली गई थी। कंगाली ने रोककर कहा, अरे माँ, पिता आए हैं, पाँव की धूली ना लोगी? माँ शायद समझी, शायद नहीं समझी। शायद गहराई तक संचित उसकी वासना ने संसार की भांति उसकी दबी हुई चेतना पर आघात पहुँचाया। इस मृत्यु पथ की यात्री ने अपनी विवश भुजाओं को शैया से बाहर बढ़ाकर हाथ झुका दिए। रसिक हतप्रभ खड़ा रहा। पृथ्वी पर उसकी पद धूलि का कोई प्रायोजन है, से भी कोई चाह सकता है? यह उसकी कल्पना से परे था। बिंदी की बुआ खड़ी हुई थी। उसने कहा, दो बाबा, थोड़ी सी पाँव की धूली दो। रसिक आगे बढ़ गया। जीवन भर स्त्री को उसने प्यार नहीं दिया, भोजन वस्त्र नहीं दिया, कोई खोज खबर नहीं ली। अब मृत्यु काल में उसे केवल थोड़ी सी पद धूलि देते समय वह रो उठा। राखाल की माँ बोली, ऐसी सती लक्ष्मी ब्राह्मण कायस्थों के घर में न जन्म लेकर हम दुलों के घर में क्यों जन्मी? अब तो उसकी गति सुधार दो बेटा। कंगाली के हाथ से अग्नि पाने के लोभ में उसने अपने प्राण त्याग दिए हैं। अभागी के अभाग्य के देवता ने परोक्ष में बैठकर क्या सोचा था, पता नहीं। पर बालक की छाती में वह बात तीर की भांति बिंद गई। उस दिन दिन का समय तो कट गया, पहली रात भी कट गई, परंतु सवेरे के लिए कंगाली की माँ और प्रतीक्षा नहीं कर सकी। कौन जाने इतनी छोटी जाति के लिए भी स्वर्ग के रथ की, स्वर्ग के रथ की व्यवस्था है अथवा नहीं, अथवा अंधेरे से पैदल ही उन्हें जाना पड़ता है। परंतु यह समझ में आ गया कि रात पूरी समाप्त होने से पहले ही उसने इस दुनिया को त्याग दिया। झोपड़ी के आँगन में एक बेल का पेड़ है। कहीं से कुल्हाड़ी लाकर रसिक ने चोट की अथवा नहीं की।
परंतु जमींदार का दरबान कहीं से दौड़ा चला आया। उसने गाल पर तड़ाक से एक चांटा कस दिया। फिर कुल्हाड़ी छीनता हुआ बोला, बेटा, यह क्या तेरे अपना पेड़ है जो काटने लग गया? रसिक गाल पर हाथ फेरने लगा। कंगाली रोता हुआ सा बोला, वाह, यह तो मेरी माँ के हाथ का लगाया हुआ पौधा है दरबान जी। पिताजी को तुमने खामखा क्यों मारा? हिंदुस्तानी दरबार ने तब उसे भी एक गाली देकर मारने चला, परंतु वह अपनी मरी हुई माँ की मृत देह से स्पर्श किए हुए बैठा था। अशौच के भय से उसके शरीर पर हाथ नहीं रख मारा। शोरगुल से एक भीड़ जमा हो गई। किसी ने भी इस बात से इनकार नहीं किया कि बिना आज्ञा लिए रसिक का पेड़ काटना ठीक नहीं था। वे सब भी दरबान जी के हाथ पांव जोड़ने लगे कि कृपया करके उसे हुक्म दे दें।
कारण बीमारी के समय जो कोई देखने आया था, कंगाली की माँ उसी का हाथ पकड़कर अंतिम अभिलाषा व्यक्त कर गई थी। दरबान भुलावे में आ जाने वाला पात्र नहीं था। उसने हाथ हिलाकर कहा, यह सब चालाकी मेरे सामने नहीं चल सकती।